दिव्यांगता को रुबीना ने अपने निशानेबाजी करियर कर कभी हावी नहीं होनी दिया यही कारण है कि वो 25 सार के उम्र में देश की सबसे सफर दिव्यांग निशानेबाज पन गई है पैरिस में खेली जा रही पैरालंपिक 2024 की निशानेबाजी में शनिवार का दिन भारतिय खिलाडियों के नाम रहा रुबीना ने देश के लिए एक कास से पदक निशानेबाजी में जीत कर विश्व में देश का नाम बढ़ाया रुबीना ने 10 मीटर एर पिस्टल में जीता कास से पदक जबलपूर की बेटी रुबीना फ्रासिस ने पैरिस में आयोजित पैरलंपिक 2024 में भारत निशानेबाजी टीम का प्रतिन धित्व करते हुए कास से पदक जीता उन्होंने P2 10 मीटर एर पिस्टल SH-1 इवेंट में ये उपलब्दी हासिल की है इस वर्क में इरान के ऐस जवन मार्दी ने स्वर्ण और टर्की की ए ओसकर ने रज़त पदक जीता है 25 साल के अतराश्ट्रिय पेरा निशानिबाज रुबीना जबलपुर की ऐसी प्रतिवाशाली निशानिबाज है वहीं रुबीना की जीत पर प्रदान मंत्री मूदी और मुख्य मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने एक्स पर बदाई ती